वेल्कम बेक टो माई योटप चानल गाईज आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं जैसे कि आज हम सीखेंगे जैसे 25 परसेंट को अ क्वाटर बोलते हैं तो 25 परसेंट से थोड़स ओपर है तो हम लिखेंगे जस्ट अबब अ क्वाटर जैसे कि उसके बाद 50 परसेंट जस्ट सब्सरें और दोपल और इनल्व करते हैंतो हम लगले के वल्ट युजनद ऑन बेशनने मलते हैं जैसे कि आप स्टेप्स करका है आप वीडियो को पॉस्ट करके बढ़े कर सकते हैं अब हम आगे देखते हैं जैसे कि आप steps को explain करने के लिए ऐसे यूज़ कर सकते हैं next then after that following step subsequently जैसे कि इस तरीके से आप words यूज़ कर सकते हैं जैसे कि conductors हम बोलते हैं basically तो आप इस तरीके से आप conductors यूज़ कर सकते हैं अब हम आगे देखते हैं जैसे कि रजे बार चार्ट में या time period के बारे में बताया होता है कि बार चार्ट सिर्फ तीन चीज़ों में आता है जैसे कि past, present, future उसमें years के बारे बताया होता month, days, hours हम आगे देखते हैं changes को हम कैसे define कर सकते हैं जैसे कि रजे आप देख पारे हैं decrease के लिए downward trend क्या होता है, upward trend क्या होता है, period of stability कैसा होता है तो आप इस तरह के से सरी वीडियो को pause करकर सब को no down कर सकते हैं अब हम आगे देखते हैं रजे अब हम देखते हैं line graph के regarding जैसे कि line graph में upward trend होता है, downward trend होता है तो आप as a result, as a consequences इस तरीके से दोनों same ही है, इस तरीके से write कर सकते हैं जैसे कि BP1 की starting कैसे कर सकते हैं और BP2 की starting हम कैसे कर सकते हैं जैसे कि दजे आप इस तरीक के से write कर सकते हैं अब हम थोड़ा सा आगे देखते हैं जैसे कि map में हम vocabulary कैसे vocabulary यूज कर सकते हैं जैसे कि रजे यहां मैंने example लिखें in 1970 there was a library in northwest which has been removed जैसे कि removed के लिए आप change into transform into convert into आप यह सारे words डोट डाउन कर सकते हैं I hope रजे आपको वीडियो helpful लगी होगी अगर वीडियो helpful लगी तो चानल को subscribe करना नाम बुलेगा and thank you for watching